हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, हम लोग लेक्चर नंबर 4 स्टार्ट करते हैं, ठीक है। लेक्चर नंबर 4 स्टार्ट करने से पहले हम लोग कुछ टॉपिक रिकॉल कर लेते हैं, ठीक है। हम लोगों को पता है डोपिंग, डोपिंग मतलब क्या होता है हम लोगों का, जो भी एक्स्ट्रा इम्प्योरिटीज़ डाला जाएगा, ठीक है। एडिशन ऑफ क्या होता है हम लोगों का, ये हम लोग ने पढ़ा है एडिशन ऑफ इम्प्योरिटीज़, ठीक है। इम्प्योरिटीज़ ऐड करने के बाद, ठीक है, किस पे ऐड करेंगे हम लोग, टू अ प्योर, क्या किसमें हम लोग ऐड करेंगे, टू अ प्योर सेमी कंडक्टर, ठीक है। इसमें ऐड करने के बाद जो हम लोगों का बनेगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग, डोपिंग बोलेंगे, ठीक है। अब हम लोगों को डोपिंग के बाद हम लोगों को पता है आफ्टर डोपिंग हम लोगों का क्या होता है, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। इंट्रिंसिक मतलब तो हम लोगों को पता है वो क्या होता है, प्योर फॉर्म। अब हम लोगों का डोप करने के बाद एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। अब एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर दो टाइप्स का होता है, कौन-कौन सा होता है, एक होता है एन टाइप, नंबर 2 होता है हम लोगों का क्या होता है, this is P type semiconductor, ठीक है। अब हम लोगों को पता है एन टाइप जो सेमीकंडक्टर है, मैं यहाँ पर कर दे रहा हूँ, जो एन टाइप जो सेमीकंडक्टर है इसमें हम लोगों का कौन सा डालते हैं हम लोग, मिक्सचर रहता है पेंटावेलेंट का, ठीक है। पेंटावेलेंट जो भी हम लोगों का एटम्स रहेगा, ठीक है। अब हम लोगों को पता है फॉर एग्जाम्पल कौन सा रहेगा पेंटावेलेंट, मतलब कितना होता है, 5 वैलेंस, ठीक है। 5 वैलेंस क्या होता है हम लोगों का, इलेक्ट्रॉन रहता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन। फॉर एग्जाम्पल हम लोगों का कौन कौन सा रहेगा, फॉस्फोरस, ठीक है, और कौन सा रहेगा, आर्सेनिक। ये हम लोग ने पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो ये हम लोगों का क्या हो जाएगा, this comes to be an N type semiconductor. और एन टाइप में हम लोगों का सबसे इम्पोर्टेंटली मैंने ये डिस्कस किया था, ठीक है। यहाँ पर शायद मैंने दिया भी होगा, यहाँ पर देखो सबसे पहले हम लोग ने जो एन टाइप में था यहाँ पर हम लोग ने डिस्कस करके लिखा था, ठीक है। क्या लिखा था, इन एन टाइप सेमीकंडक्टर, ये वाला पार्ट सबसे इम्पोर्टेंटली, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। Electrons are the majority carriers and holes कैसा रहेगा हम लोगों का, माइनॉरिटी कैरियर्स रहेगा, ठीक है। तो ये पार्ट हम लोगों का सबसे इम्पोर्टेंट है, वही यहाँ पर हम लोग लिखे हैं, ठीक है। और पी टाइप्स में हम लोगों का क्या हो जाएगा, होल्स हम लोगों का कैसा हो जाएगा, फिर भी मैं एक शॉर्ट फॉर्म में लिख दे रहा हूँ, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स आर मेजोरिटी एंड यहाँ पर होल्स कैसा रहेगा, होल्स आर माइनॉरिटी, ठीक है। किस पे हम लोगों का, एन टाइप में, ठीक है। इसीलिए इसको क्या बोला जाता है हम लोगों का, डोनर बोल के भी बोला जाता है, डोनर एटम्स, ठीक है। तो ये हम लोगों का एन टाइप का। सिमिलरली हम लोगों का क्या हो जाएगा, पी टाइप का, ठीक है। पी टाइप में हम लोगों का क्या होता है, मैंने तुम लोगों को बताया है, ठीक है, कि इलेक्ट्रॉन्स जो होगा वो क्या हो जाएगा हम लोगों का, माइनॉरिटी हो जाएगा और होल्स कैसा हो जाएगा, होल्स हम लोगों का कैसा हो जाएगा, मेजोरिटी हो जाएगा, ठीक है। और इस समय हम लोगों को क्या बोलेंगे, हम लोग एक्सेप्टर्स बोल के बोला जाता है, ठीक है, एक्सेप्टर एटम्स। अब यहाँ पर देखते हैं, अब हम लोगों का फॉर्मेशन हो गया जंक्शन, Pn junction, ठीक है। तो दोनों टाइप से हम लोगों को देखना है। अब देखते हैं, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। हम लोगों का Pn junction मतलब पी टाइप एन टाइप दोनों का कॉम्बिनेशन, ठीक है। When a P type semiconductor crystal is joined with an N type semiconductor, जो रिजल्टेंट जो फॉर्मेशन होगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग, Pn junction बोलेंगे या फिर क्या बोलेंगे, जंक्शन डायोड। इसीलिए मैंने पी टाइप भी बोला और एन टाइप भी पढ़ाया था, ठीक है। अब हम लोग का आ गया formation of Pn junction. कैसे फॉर्मेशन करेंगे, हम लोगों को पता है एन टाइप का लेंगे फिर पी टाइप का लेंगे, ठीक है। थिन जो वेफर्स रहेगा उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसको हीट करेंगे, ठीक है। ये हम लोगों का ये जो प्रोसेस जो बोला गया है, स्पेशली बोर्ड में तो आते नहीं है, फिर भी थोड़ा थोड़ा सा आइडिया के लिए मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ, ठीक है। अब देखो, if on a wafer N type silicon और कहाँ पर है, an aluminium film is placed on the heated, कितना टेम्परेचर में रहेगा, 580 डिग्री सेल्सियस में रहेगा और एल्युमिनियम डिफर्स हो जाएगा, ठीक है, सिलिकॉन का। और पी टाइप जो semiconductor is form on the N type, दोनों जो फॉर्मेशन हो गया P type and N type का, जो उसीलिए हम लोग क्या बोलेंगे उसको Pn junction बोला गया, ठीक है। ये जस्ट प्रोसेस है, ये हम लोगों को याद नहीं करने से भी चलेगा, ठीक है। ये सिर्फ सिंपली ये याद रख लेना कि जो हम लोगों का हाई टेम्परेचर में रहेगा अराउंड 580 डिग्री सेल्सियस में हम लोग क्या करेंगे, डिफ्यूज़ करके, ठीक है, फॉर्मेशन कराएँगे। क्या फॉर्मेशन कराएँगे, Pn junction formation कराएँगे, ठीक है। अब हम लोगों का पार्ट आता है डिफ्यूजन एंड ड्रिफ्ट, ठीक है। अब देखते हैं ये हम लोगों का क्या हो गया, this is our P type, ये हम लोगों का क्या हो जाएगा, एन टाइप। हम लोगों को पता है इलेक्ट्रॉन्स क्या होता है, मेजोरिटी रहेगा, और हो पी टाइप में क्या रहेगा, होल्स क्या रहेगा हम लोगों का, मेजोरिटी रहेगा, ठीक है। अब देखते हैं, so when P N junction is form due to the difference in the concentration of the charge carriers in the two region, ये वन रीजन, ये हम लोग का सेकेंड रीजन, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये जो मेजोरिटी चार्ज कैरियर है होल्स और ये जो इलेक्ट्रॉन्स जो है मेजोरिटी चार्ज कैरियर से, वो क्या करेगा, अब डिफ्यूज करना स्टार्ट करेगा, ठीक है। क्योंकि जब भी सपोज तुम लोग धूप जलाते हो, ठीक है, धूप जलाते तो वो क्या हो जाएगा, पूरा रूम में फैलता है ना, तो वो किस वजह से फैलता है, because of concentration, ठीक है। वो क्या होगा, मेजोरिटी चार्ज से हम लोगों का क्या हो जाता है, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स में जाता है। सिमिलरली यहाँ पर देखें, concentration of the charge carriers in the two region of P N junction, the electrons from the N region diffuse through the junction, यहाँ से जंक्शन में, ठीक है, ये डिफ्यूज हुआ Into the P region and holes from the P region diffuses into the, ये होल्स यहाँ पर जो है ये कहाँ पर डिफ्यूज हो जाएगा, एन रीजन में डिफ्यूज होगा। The motion of the charge carrier give rise to the, अब वो हम लोगों का कैसा देगा, डिफ्यूजन करंट देगा across the junction. Diffusion current क्यों हुआ, क्योंकि हम लोगों का कैसा है, मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से मूवमेंट हुआ, ठीक है। मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स की वजह से क्या हो गया, मूवमेंट हुआ, ठीक है, इसीलिए ये पोर्शन हो गया। So due to diffusion of electrons and holes a layer of positive charge donor in N region, हम लोगों को पता ही है एन टाइप में हम लोगों का क्या रहेगा, इलेक्ट्रॉन्स का मेजोरिटी रहेगा, ठीक है। And holes a layer of the, ये हम लोगों का एंड अ लेयर ऑफ, यहाँ पर हम लोगों को पता है किस में रहेगा, हम लोगों का नेगेटिवली चार्ज में क्रिएट होगा, और यही जो हम लोगों का फॉर्मेशन देगा वो क्या देगा, हम लोगों का डिप्लीशन रीजन दिया जाएगा। This positive and the negative, यहाँ पर देखो, हाँ ये पार्ट, ये देखो ये वाला हम लोगों का क्या देगा, दिस, ये वाला पार्ट, एक सेकेंड मैं इसको इरेज करके अच्छे से दिखा दे रहा हूँ। ये देखो ये हम लोगों का होल है, ठीक है, ये होल है। अब ये हम लोगों का क्या हो गया, ये वाला डिफ्यूज हो गया, ठीक है। ये हम लोगों का देखो ये माइनस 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 माइनस, ये हम लोगों का डिफ्यूज हो गया, यहाँ पर क्या हो गया, पॉजिटिव पॉजिटिव ऐसे करके लिख दिया, ठीक है। और यही part the negatively charge, this positive and the negative space charge on the both side of the Pn junction will form a region which has immobile ions. और इमोबाइल्स मतलब क्या हो गया, मूवमेंट नहीं करता है, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, डिप्लीशन रीजन बोला जाएगा। सो ये पार्ट को हम लोग क्या बोलेंगे, ये पार्ट को बोलेंगे हम लोग क्या बोलेंगे, डिप्लीशन रीजन बोला जाएगा, ठीक है। अब यही हम लोगों को क्या देगा, क्यों कैसे डिप्लीशन रीजन क्रिएट हुआ, क्योंकि ये यहाँ से हम लोगों का क्या हो गया, यहाँ से हम लोगों का होल्स इलेक्ट्रॉन्स आया, यहाँ से होल्स गया, उसकी वजह से यहाँ पर एक बैरियर फॉर्मेशन हो गया। वो बैरियर को हम लोग क्या बोल दिया, हम लोगों का वो रीजन को हम लोग बोल दिया डिप्लीशन रीजन, ठीक है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। अब due to the positive and the negative space charge region formed at the an electric field is also set up, ये हम लोगों को पता चल ही गया, ये हम लोगों का क्या हो गया, ये देखो इलेक्ट्रिक फील्ड ऑब्वियसली चेंज हो जाएगा, क्यों, क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो क्या जनरेट होगा, पॉजिटिव और इलेक्ट्रिक है, तो हम लोगों का फील्ड हो जाएगा इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप हो जाएगा। Due to this electric field, ठीक है, developed at the an electron on the P side of the moves to the N side and holes on N side, ठीक है। अब मूव्स टू the कहाँ पर मूव करेगा, पी साइड। यही हम लोगों का ये कैसे हुआ, because of the minority charge carriers, minority charge कैरियर्स, और इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ड्रिफ्ट बोला जाएगा। The motion of this charge particle due to the electric field, जो भी हम लोगों का मोशन रहेगा किसका, चार्ज पार्टिकल का, और जो मूवमेंट किया किसका, इलेक्ट्रिक फील्ड में, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, ड्रिफ्ट बोलेंगे। और जो ड्रिफ्ट करंट जो प्रोड्यूस हो गया वो किसकी वजह से रहेगा, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर। और यहाँ पर देखा जाए तो एन टाइप में हम लोगों का माइनॉरिटी क्या रहेगा, होल्स रहेगा, ठीक है। यही होल्स हम लोगों को, और यहाँ पर पी टाइप है तो ये इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, this are minority charge carriers, ठीक है। और ये हम लोगों को क्या देगा, ये हम लोगों को देगा ड्रिफ्ट करंट। तो ये चीज़ याद रखना, डिफ्यूजन मतलब क्या होता है, because of the majority charge carriers and drift जो फॉर्मेशन होगा वो किसकी वजह से फॉर्मेशन होगा, because of the minority charge carriers, ठीक है। सो यही पार्ट हम लोगों को यहाँ पर क्या किया है, एक्सप्लेन किया गया है। देखो due to the positive and the negative space charge region at the P N and electric field, electric field setup हो गया, and electron on the P side, electron मतलब हम लोगों का पी साइड में क्या हो जाएगा, वो माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स रहेगा, ठीक है। एंड होल्स जो है एन टाइप में हम लोगों का क्या रहेगा, ये माइनॉरिटी चार्ज करेगा, और यही जो मूवमेंट करवाएगा, यही जो मूवमेंट करवाएगा वो क्या देगा हम लोगों का, वो देगा हम लोगों का ड्रिफ्ट करंट। वही हम लोगों का देखो S as a result drift current start which is opposite in the direction of किसका रहेगा, डिफ्यूजन करंट का ऑपोजिट में रहेगा ऑब्वियसली, राइट। तो ये पार्ट हम लोगों को क्या करना है, वेरी इंपॉर्टेंटली नोट कर लेना है, ठीक है। अब हम लोगों का ये पार्ट याद रख लेना, ठीक है। पोटेंशियल बैरियर मतलब कितना पोटेंशियल के साथ मूवमेंट हो रहा है। Now the movement of the majority charge carriers across the junction stop, movement कर रहा है, कर रहा, ठीक है, मूवमेंट करेगा मेजोरिटी चार्ज कैरियर। ये हम लोगों का सपोज पी टाइप हो गया, ये हम लोग का एन टाइप हो गया। यहाँ पर हम लोगों का क्या हो गया, होल्स रहेगा। यहाँ पर क्या रहेगा हम लोगों का, इलेक्ट्रॉन रहेगा, ठीक है। अब ये होल्स हम लोगों को क्या करेगा, इधर से इधर मूवमेंट करेगा, और ये हम लोगों का इधर से इधर मूवमेंट करेगा। ये हम लोगों का because of majority charge carriers रहा, मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स रहा, और ये मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स हम लोगों को क्या दिया, डिफ्यूजन दिया, ठीक है, डिफ्यूजन करंट। और हम लोगों को पता है पी टाइप में हम लोगों का क्या रहेगा, इलेक्ट्रॉन रहेगा, और ये हम लोगों का क्या रहेगा, यहाँ पर होल्स रहेगा। इसका जो मूवमेंट की, ये दोनों की वजह से जो मूवमेंट की वजह से मिलता है, उसमें क्या मिलता है हम लोगों का, ड्रिफ्ट मिलता है, ठीक है। एक सर्टन टाइमिंग तक ही ये मूवमेंट करेगा। After that there is no current across the Pn junction. Certain time के तक ये मूवमेंट के या मेजोरिटी माइनॉरिटी, फिर उसके बाद एक पोजीशन आएगा। कौन सा पोजीशन आएगा, इक्विलिब्रियम पोजीशन आएगा। इक्विलिब्रियम पोजीशन में क्या हो जाएगा, वो इक्वल हो जाएगा, ठीक है। डिफ्यूजन करंट किसके बराबर हो जाएगा, ड्रिफ्ट के बराबर हो जाएगा। तब उस समय हम लोगों का there is no current across the Pn junction, और at this stage the potential barrier across the junction becomes maximum, और ये हम लोगों का एक वैल्यू रहेगा we not, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, पोटेंशियल बैरियर बोला जाएगा, ठीक है। At room temperature, room temperature मतलब हम लोग ने, ठीक है, 27 डिग्री सेल्सियस को हम लोग ने केल्विन में कर लिया, जो हम लोगों का वैल्यू है, ठीक है, पोटेंशियल बैरियर का वो 0.3 है किसके लिए, जर्मेनियम के लिए, एंड 0.7 है किसके लिए, सिलिकॉन के लिए। ये वैल्यू याद रख लेना, ठीक है, this value is very very important. The value of ये जो हम लोगों का stopping potential barrier increases with the rise in temperature for किसका, जर्मेनियम एंड सिलिकॉन, ठीक है, इंक्रीज भी होता है विद the rise in क्या हो जाएगा, टेम्परेचर। अब हम लोगों का दो टाइप का बायसिंग होता है, ठीक है, ये हम लोग ने पढ़ लिया Pn junction. अब बायसिंग होता है दो टाइप का, एक होता है forward biasing, दूसरा होता है reverse biasing. सिंपल से देखो, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव, ये हम लोगों का, ये सपोज ये हम लोगों का Pn junction है, ठीक है, ये मैं ये डिप्लीशन ये, ये, ये भी बना दे रहा हूँ, ठीक है, ये हम लोग का Pn junction हो गया, ये हम लोग का विथ हो गया, ठीक है। अब देखो ये हम लोगों का forward bias कब होता है, जब ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव से पी की तरफ कनेक्ट हो, नेगेटिव तो ये हम लोगों का किससे कनेक्ट हो, एन से कनेक्ट हो। इस समय हम लोग क्या बोलेंगे, forward bias. याद करने का तरीका, पॉजिटिव है तो पी की तरफ ही कनेक्ट कर दो, नेगेटिव है तो क्या करो, एन के तरफ ही कनेक्ट कर दो। तो ये बायसिंग को हम लोग क्या बोलेंगे, forward biasing बोला जाएगा। So a PN junction is said to be forward bias if the positive terminal of the external battery, ठीक है, ये हम लोगों का एक्सटर्नल बैटरी के साथ जो कनेक्ट हुआ, ठीक है, मैंने बोल दिया is connected to the P side and the negative terminal is connected to the N side, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, forward bias बोला जाएगा, ठीक है। Very very important points.
अब हम लोगों को यहाँ पर forward बायसिंग में क्या होगा, the forward voltage opposes the barrier potential, इसीलिए यहाँ पर वी बी माइनस क्या हो गया हम लोगों का, ठीक है, ये बैरियर पोटेंशियल माइनस वी हो गया, ठीक है। एज अ रिजल्ट ऑफ, ठीक है, potential barrier across the width क्या हो जाएगा हम लोगों का, ये जो, ये जो डिप्लीशन, ये पॉइंट नोट कर लेना, depletion layer decreases, important, very very important, during forward bias, during forward bias ये जो विथ है, ये वाला जो विथ है, ये वाला जो विथ है वो कैसा रहेगा, डिक्रीजेस, ठीक है। और वेरी इंपॉर्टेंटली रेसिस्टेंस, जो रेसिस्टेंस रहेगा, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, it is low, लो या फिर क्या कर दो, लेस लिख दो, ठीक है। This is also very very important point to be noted, ठीक है। तो the effective जो हम लोगों का फॉर्मेशन रहेगा वो कितना हो जाएगा, वी बी माइनस वी हो जाएगा। इसीलिए भी हम लोगों का ये वाला पोटेंशियल, अब रेसिस्टेंस लो होने का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर देयर इज नो बैरियर, मतलब बहुत छोटा, एकदम बहुत, एकदम इतना फ्रैक्शन, सपोज ये इतना छोटा हो तो यहाँ पर रोकने का, मूवमेंट करने का लिए इजी पड़ जाएगा, लेकिन यही बैरियर बड़ा हो तो मूवमेंट के लिए क्या हो जाएगा, दिक्कत होगा ना। That means resistance उस समय क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा। वो किस बायस में होगा हम लोग ये देखेंगे, ये हम लोगों का होगा reverse bias में। तो ये हम लोगों का डिप्लीशन लेयर, ठीक है, ये जो लेयर है ये क्या हो जाएगा हम लोगों का डिक्रीजेस, डिक्रीजेस, ठीक है, ये पार्ट हो गया। तो रेसिस्टेंस भी हम लोगों का क्या आ जाएगा, वैसे ही लेस हो जाएगा। अब हम लोग का आ गया reverse bias. Reverse bias में ये याद रख लेना, ये पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिव नेगेटिव, यहाँ पर हम लोग जस्ट उल्टा कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ये देखो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एन के साथ कनेक्ट करेंगे, यहाँ पर क्या करेंगे, पी के साथ कनेक्ट करेंगे, उल्टा कर देंगे, ठीक है। ये याद रख लेना, पी एन के साथ क्या, किसका कनेक्शन रहेगा, पॉजिटिव का रहेगा, तो पी के साथ किसका कनेक्शन रहेगा, नेगेटिव का रहेगा, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, reverse bias. अब पी वही पार्ट लिखा है देखो, अब Pn junction is said to be reverse bias if positive terminal of the external battery, जो external battery is connected to the N side and negative terminal is connected to the, ठीक है, प-, ये पार्ट हम लोगों का हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर वही पार्ट जो लिखा है, जो बैरियर, ये वाला जो डिप्लीशन, डिप्लीशन लेयर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा हम लोगों का, increases, very very important during reverse bias, ठीक है, reverse bias में क्या होगा, ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंटली नोट कर लेना, ठीक है। इसमें हम लोगों का क्या हो जाएगा, पोटेंशियल, ठीक है, बैरियर इंक्रीजेस, ठीक है। नंबर टू, यहाँ पर ये पॉइंट भी लिख लेना, डिप्लीशन रीजन क्या हो जाएगा, इंक्रीजेस। सिमिलरली अब एक और पॉइंट क्या हो जाएगा हम लोगों का, ये वाला जो डिप्लीशन ये बढ़ गया तो रेसिस्टेंस का वैल्यू क्या हो जाएगा, रेसिस्टेंस का वैल्यू हो जाएगा हाई, या फिर हम लोग क्या बोल सकते हैं, थिक बोल सकते हैं, ठीक है। ये जो, अ, रेसिस्टेंस का वैल्यू लो या फिर लेस लिखा है तो हाई, हाई लिखने से भी हो जाएगा, ठीक है, ज़्यादा, ज़्यादा होगा, ठीक है। तो ये पार्ट हम लोगों का किसके लिए हो गया, reverse bias के लिए हो गया। देखो यही हम लोगों का जो इफेक्टिव जो बैरियर रहेगा वो कितना हो जाएगा, वी बी प्लस we, तो ऑब्वियसली बैरियर पोटेंशियल क्या हो जाएगा हम लोगों का, बढ़ जाएगा, ठीक है। So there is no conduction across the junction due to the majority carriers, और हम लोगों को ये तो पता चल ही गया। और यहाँ पर एक करंट आएगा that is reverse current, क्यों, क्योंकि वो कैसा रहेगा, ये हम लोगों का ऑलरेडी बायसिंग जो हो गया है, ये हम लोगों का कैसा रहेगा, इस टाइप का, ठीक है। ये हम लोगों का, ये, ये हम लोगों का हो जाएगा कौन सा, ये एन हो जाएगा, ये किसका हो जाएगा, पी हो जाएगा। ये हम लोगों का, ये किसके लिए हो गया, this is for reverse bias. और reverse bias में जो करंट प्रोड्यूस होगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग, रिवर्स करंट बोला जाएगा, ठीक है। <clears throat> ये पार्ट हम लोगों का हो गया। अब आएगा characteristics of Pn junction, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, ठीक है। सबसे पहले forward कैरेक्टरिस्टिक्स, अब हम लोग प्लॉट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं, इसको बोला जाता है रियोस्टेट, ठीक है। ये हम लोगों का हो गया करंट मेजरमेंट, ये हम लोग का वोल्टेज मेजरमेंट, ये हम लोगों का क्या हो गया, this is our diode, ठीक है। ये हम लोगों का पी टाइप, ये क्या हो गया एन टाइप, ठीक है। सो डायोड को हम लोग ऐसे करके रिप्रेजेंट कर दिया। हम लोगों को पता है जो forward bias रहेगा, ठीक है, और ये हम लोगों का किसका हो जाएगा, नी वोल्टेज के बराबर हो गया, तो हम लोगों का जो फॉर्मेशन आएगा ऐसे करके आ जाएगा, ठीक है। ये हम लोगों का वोल्टेज, ये क्या हो जाएगा हम लोगों का करंट का प्लॉट किया, ठीक है। सो ये हम लोगों का ये जो ये वाला जो वैल्यू रहेगा, ये वाला जो वैल्यू रहेगा, ये हम लोगों का पॉइंट थ्री आएगा किसके लिए, जर्मेनियम के लिए। तो पॉइंट सेवन जो आएगा वो किसके लिए रहेगा, सिलिकॉन के लिए रहेगा, ठीक है। This graph is very very important, ये forward bias का ग्राफ है और ये चीज़ याद रख लेना, इसको बोला जाएगा थ्रेशोल्ड वोल्टेज। ये वाला वोल्टेज को क्या बोला जाएगा हम लोग, थ्रेशोल्ड वोल्टेज, ठीक है। ये वोल्टेज का है, ये क्या है, करंट का है, ठीक है कि नहीं। और जो नी करंट होता है जब V equal to V R होता है, ठीक है, यही पार्ट हम लोग ये, ये जो लिखा है वही है, ठीक है। सो ये पार्ट भी हम लोगों का क्या हो जाएगा, बहुत बहुत important. Draw the V I characteristics in the forward bias, तो ये से करके क्या कर लेना तुम लोग, प्लॉट कर लेना, ठीक है। अब हम लोगों का आ गया, ठीक है, ये पार्ट भी हो गया forward bias का हम लोगों का हो गया। सो reverse bias का भी तुम लोग बना ही सकता है, ठीक है। ये भी तुम लोग क्या कर लेना, प्लॉट कर लेना है। एक सेकेंड ना, शायद हो, हो नहीं नहीं तुम लोग प्लॉट कर लेना या फिर मैं प्लॉट करके दिख दे, दे दूँ, ठीक है, मैं प्लॉट करके दे ही देता हूँ। यहाँ पर देखो, यदि हम लोगों का reverse bias में रहेगा तो ऐसा करके ये प्लॉट आ जाएगा, ठीक है। ये हम लोगों का किसके लिए आ जाएगा, reverse bias के लिए, ठीक है। ये हम लोगों का वोल्टेज के लिए हो गया, ये हम लोगों का करंट के लिए होगा। इसको बोला जाता है रिवर्स ब्रेकडाउन, रिवर्स ब्रेकडाउन, ठीक है। तो ये किस, किस बायसिंग में होता है, ये तो हम लोगों को पता है, ये क्या होता है हम लोगों का reverse बायसिंग में हो जाता है, ठीक है। तो ये हम लोगों का किस, किसके लिए प्लॉट कर दिया हम लोग ने, रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए, ठीक है, रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। Draw the V I characteristics of reverse वो बोलेगा तो तुम लोग ऐसे करके प्लॉट कर लेना, ठीक है। ये, ये याद रख लेना। और जो डायग्राम रहेगा उसमें हम लोगों का क्या हो जाएगा, ये हम लोगों को पता ही है, ठीक है। मैं डायग्राम भी यहाँ पर बना ही दे दे रहा हूँ ताकि तुम लोग क्या कर लेना, उसको नोट्स कर लेना, ठीक है। ये हम लोगों का रियोस्टेट का ऐसे करके बना दिया। फिर एक सेकेंड, मैं थोड़ा सा क्लियरिटी के साथ बना दे रहा हूँ। अच्छा, यहाँ पर मैं बना दे रहा हूँ, अ, रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक्स का। ये हम लोगों का डायोड हो गया, ठीक है। ये हम लोगों का वोल्ट, वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर, फिर उसके बाद करंट लगा दे रहा हूँ मिली एम्पियर, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोगों का हो गया मिली एम्पियर, फिर उसके बाद हम लोगों का ये वाला पार्ट हो गया, ये रियोस्टेट कनेक्शन। अभी ये हम लोगों का ऐसे करके हो गया ये वाला पार्ट, फिर उसके बाद ये ऐसे करके ये हम लोगों का रियोस्टेट का पार्ट आ गया, ठीक है। ये हम लोगों का किसके लिए रहेगा, this is for reverse bias, ठीक है। reverse bias के लिए हम लोग प्लॉट करने के बाद ये मिला, ठीक है। ये वोल्टेज मीटर हो गया, ये हम लोग का करंट मेजरमेंट के लिए हो जाएगा, ठीक है। सो, ये हम लोगों को दे दिया, ठीक है। किसके लिए रहेगा हम लोगों का रिवर्स कैरेक्टरिस्टिक। तो ये तुम लोग क्या कर लेना, नोट कर लेना, ठीक है। सो ये पार्ट हम लोगों का हो गया। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं P N diode as a rectifier. हम लोग ने पढ़ लिया पी एन डायोड भी। rectifier मतलब क्या होता है, ठीक है। ये हम लोगों का कन्वर्ट करेगा एसी जो भी वोल्टेज या फिर करेंट, ठीक है, करंट या फिर वोल्टेज को किसमें करेगा, करेगा डीसी में। एसी से किसमें कन्वर्ट करेगा, डीसी में। तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, rectifier बोलेगा, ठीक है। अब हम लोग फर्स्ट देखते हैं जो rectifier है वो हम लोगों का दो टाइप का है, half wave rectifier and क्या होता है हम लोगों का full wave rectifier. अब देखते हैं ये हम लोगों का अल्ट, ये देखो ये हम लोगों का ट्रांसफार्मर दे दिया, ठीक है। अब ये स्टेप स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर दे दिया, ये हम लोगों का प्राइमरी वाइंडिंग से, फिर उसके बाद ये हम लोगों का डायोड हो गया, फिर ऐसे करके हम लोगों का ये वाला, ये देखो ऐसे करके ये कनेक्शन है, हाँ तुम लोग ये, ये कनेक्शन को तुम लोग बनाना। मैं फिर से एक बार वो कर दे रहा हूँ ताकि तुम लोग फिर से एक बार प्रैक्टिस करने के लिए इजी हो जाए, ठीक है। ये हम लोगों का क्या देगा, ये हम लोगों को आउटपुट देगा, ये हम लोगों का आउटपुट देगा, ठीक है। अब देखो ये हम लोगों का जैसे यहाँ से स्टार्ट होगा ये नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हम लोग का पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है। ये हम लोगों का windings. AC voltage to be rectified is connected to the primary windings P1, ये देखो P1 P2, ठीक है, ये वाला पार्ट को of a step down transformer, ये कैसा है हम लोगों का स्टेप डाउन है, ठीक है। इस कनेक्टेड, इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे, what is step down transformer, what is step up transformer during our coming chapters, ठीक है। अब इस कनेक्टेड टू द, ये सेकेंडरी कोइल हो गया, ये हम लोगों का इसको बोला जाएगा प्राइमरी कोइल, इसको बोला जाएगा सेकेंडरी कोइल, ठीक है। अब यहाँ से जैसे स्टार्ट होगा ये करंट यहाँ से आएगा, ठीक है, फिर उसके बाद ये सेकेंडरी में चला जाएगा। अब ये क्या करेगा, जो भी हम लोगों का आउटपुट मिलेगा ये हम लोग किसके अक्रॉस मिलेंगे, इसके अक्रॉस मिलेगा, ठीक है। अब ड्यूरिंग पॉजिटिव, जैसे ये पॉजिटिव साइकिल यहाँ पर जाएगा, ठीक है, और ये याद रख लेना जब भी हम लोगों का जो डायोड जो आउटपुट देगा ये जब हाई, हाई पोटेंशियल में रहेगा, इसका लो पोटेंशियल, जब भी ये हाई पोटेंशियल या ये लो पोटेंशियल में रहेगा तब क्या हो जाएगा हम लोगों का forward bias रहेगा, एंड डायोड इसी समय हम लोगों का आउटपुट देगा, ठीक है, इसी समय हम लोगों का क्या देगा, आउटपुट देगा।
देखो during positive half cycle of AC, ये, ये हम लोगों का, ये वाला हम लोगों का इनपुट हो गया, ये हम लोगों का क्या हो गया, इनपुट हो गया, ठीक है। अब हम लोगों का आउटपुट में देखते हैं, ये हम लोगों का इनपुट हो गया, ये हम लोगों का टाइम, ये हम लोगों का इनपुट वोल्टेज, ये हम लोगों का आउटपुट वोल्टेज, ठीक है। अब देखते हैं अब आउटपुट कहाँ पर है, ये हम लोगों का ऐसे करके, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखो, ये तो हम लोगों का सिर्फ पॉजिटिव में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। अब लेकिन नेगेटिव में यहाँ पर तो हम लोगों का कोई भी डायोड नहीं है, तो ये क्या करेगा हम लोगों का only during this positive cycle ये हम लोगों का आउटपुट देगा ऐसे करके। ये नेगेटिव साइकिल में कंडक्ट नहीं करेगा, पॉजिटिव साइकिल में कंडक्ट करेगा, नेगेटिव साइकिल में नहीं करेगा, पॉजिटिव में करेगा, नेगेटिव में नहीं करेगा, पॉजिटिव में करेगा। इसीलिए ये देखो ये वाला साइकिल में कंडक्ट किया, ये हम लोगों का इनपुट एसी मतलब क्या होता है हम लोगों का alternating current, positive negative positive negative. लेकिन जो हम लोगों का आउटपुट रहेगा वो किसमें रहेगा हम लोगों का हाफ है, तो सिर्फ हाफ, हाफ फॉर्मेशन कंडक्ट कर रहा है, ये याद रख लेना, ठीक है। क्योंकि during suppose S one becomes positive, ठीक है, ये हम लोगों का क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, तब ये हम लोगों को ये आउटपुट दिया, ठीक है। ड्यूरिंग सेकेंड साइकिल ये एस टू बिकम्स नेगेटिव, ये हम लोगों का नेगेटिव हो गया, तब हम लोगों का जो आउटपुट होगा वो क्या हो जाएगा हम लोगों का डिस। फिर उसके बाद the resistance becomes low, the maximum current flows. फिर उसके बाद during the next half cycle S one become negative and S two becomes positive, ठीक है। ये हम लोगों का सिमिलरली ये चलाता है। reverse bias में हम लोगों का वो वर्क नहीं करेगा, क्यों, हाई रेसिस्टेंस रहेगा, और वही पार्ट हम लोगों को पता है। और ये जो हम लोगों का रेक्टिफिकेशन रहेगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग, half wave rectification बोला जाएगा, ठीक है। सिंपल से समझ लेना, एक बार फिर से मैं बोल रहा हूँ। फर्स्ट साइकिल में गया, ये वाला इनपुट ऐसे गया, पॉजिटिव forward bias, आउटपुट आ गया। फिर सेकेंड में नेगेटिव आया, नेगेटिव मतलब ये नेगेटिव आया, that means ये क्या हो जाएगा हम लोगों का, ये डायोड नेगेटिव, लेकिन ये तो हाई, हाई पोटेंशियल में हो जाएगा, तो नेगेटिव हाई पोटेंशियल में हो गया, ये नेगेटिव हो गया, तो क्या हो जाएगा हम लोगों का reverse bias. और reverse bias में नो आउटपुट, नो आउटपुट, ठीक है, there is no output. फिर थर्ड में हम लोगों का पॉजिटिव इनपुट, पॉजिटिव इनपुट, फिर पॉजिटिव इनपुट मतलब ये क्या हो जाएगा हम लोगों का ऐसे करके, ये हायर पोटेंशियल, ये लोअर पोटेंशियल, that means ये क्या हो जाएगा हम लोगों का forward bias. So ये हम लोगों का ऐसे करके क्या हो गया, forward bias. ये हम लोगों को ऐसे करके ये याद रखना, ये इनपुट ये पूरा साइकिल बना लेना forward bias में ही कन्वर्ट करेगा। अब ये सिर्फ फॉरवर्ड में कर रहा है, अब हम लोगों को इसीलिए यहाँ पर हम लोगों का टर्म्स आ गया, नेगेटिव साइकिल में भी तो कर सकता था, तो हम लोगों का आ गया full wave rectifier. Full wave मतलब क्या हो जाएगा, पूरा रेक्टिफाई करना चाहिए। जो इनपुट दिया है ये देखो, ये देखो वन के लिए D two, D one, D two. अब यहाँ पर कैसे देखते हैं, ये हम लोगों का डी वन के लिए रहेगा, ये हम लोगों का डी टू हो गया, ठीक है। अब इसको बोला जाता है सेंटर टैप rectifier, ठीक है। क्या बोला जाता है, सेंटर टैप rectifier. कैसे बोला जाता है, क्योंकि ये क्या है हम लोग का सेंट्रली टैप्ड है, ठीक है। अब फर्स्ट साइकिल में क्या होगा, during the positive first cycle the D one is forward, ये हम लोग का फॉरवर्ड साइकिल हो गया, ये ऐसे करके है, ये suppose this is our input, ठीक है, ये हम लोगों का इनपुट। अब आउटपुट ऑफ डी वन, ठीक है, अब ये देखते हैं आउटपुट, आउटपुट लिख देते हैं यहाँ पर, not D one. अब इसके वजह से हम लोगों का ये फॉरवर्ड रहेगा, तो हम लोगों को आउटपुट मिला इसकी वजह से, ये किसकी वजह से मिला, डी वन की वजह से। अब ड्यूरिंग नेक्स्ट साइकिल ये वाला हम लोगों का क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, लेकिन ये वाला हम लोगों का क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये कंडक्ट करेगा, तो ये वाला हम लोगों का ड्यूरिंग नेगेटिव में ये वाला क्या हो जाएगा, फॉरवर्ड की तरफ करेगा। ये किसकी वजह से हुआ, ये डी टू की वजह से। फिर ड्यूरिंग थर्ड साइकिल ये वाला हम लोगों का फॉरवर्ड हो जाएगा, तो ये ऐसे आ गया, ये किसकी वजह से आया, D one. During next cycle ये हम लोगों का किसकी वजह से आया, डी टू। फिर हम लोगों का ये कैसे आ गया, डी वन। फिर ये कैसे आ गया हम लोगों का, डी टू। तो ऐसे करके हम लोगों का क्या हो जाएगा, ये कंटिन्यूसली मूवमेंट करते रहेगा। वही पार्ट लिखा है, during the positive half cycle of AC the D one is forward bias and the D two is reverse bias, ठीक है, and the output is as shown in figure. फिर during the negative cycle the D one हम लोगों का कैसा हो जाएगा, reverse bias and D two forward bias हो जाएगा, और यही हम लोगों का आउटपुट देगा। वही देखो, ये देखो फर्स्ट डी वन की वजह से मिला, फिर उसके बाद डी टू की वजह से, डी वन की वजह से मिला, फिर क्या हो गया, डी टू की वजह से मिला, और यही हम लोगों को क्या दे रहा है, this is our full wave rectifier, ठीक है कि नहीं। तो यहाँ से हम लोगों का क्या हो गया, full wave rectifier भी कंप्लीट हो गया। सो यहाँ तक तुम लोग अच्छे से क्या कर लेना, नोट डाउन कर लेना।